नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बॉलीवुड एक्टर Sushant Singh Rajput की मौत की गुत्थी और भी बिगड़ती जा रही है, उलझती जा रही है। अभी तक पुलिस कई लोगों से बातचीत भी कर चुकी है, लेकिन ये समझ में नहीं आया है, ये सामने नहीं आया है कि आखिर उनकी मौत की वजह क्या रही होगी। क्या उन्होंने सुसाइड किया है या फिर ये आत्महत्या नहीं बल्कि एक मर्डर है। इसको लेकर कई लोग सवाल भी उठा रहे हैं। आम से लेकर खास लोग अब इस मामले पर सीबीआई जांच की भी मांग कर रहे हैं। इसके साथ कई ऐसे पॉलिटिकल लीडर्स भी हैं जो उनके परिवार वालों से भी मुलाकात कर चुके हैं और उन्होंने भी ये मांग उठाई है कि Sushant Singh Rajput की मौत का जो मामला है उसमें सीबीआई जांच होनी चाहिए। इसी बीच एक ऐसा चेहरा है जो काफ़ी, अ, कई दिनों से एक्टिव भी नजर आ रहा है और सामने आ रहा है, वो है Shekhar Suman. Shekhar Suman कई दिनों से ये मांग कर रहे हैं और इसको लेकर उन्होंने मुहिम तक छेड़ दी है। आखिर वो सामने क्यों आ रहे हैं? Shekhar Suman ही इस मुद्दे को इतना भुना क्यों रहे हैं? अब इन सब पर सवाल भी लोग कर रहे थे, लेकिन अब इस सवाल का जवाब मिल गया है। उनके बेटे ने ही ये बातें बता दी है कि आखिर उनके पिता यानी कि Shekhar Suman इसको लेकर इतना एक्टिव क्यों हैं। Adhyayan suman क्या कुछ कह रहे हैं, आपको बताते हैं। Adhyayan suman सुशांत के निधन से दुखी हैं, लेकिन इन दिनों उन्हें अपने पापा यानी कि Shekhar Suman की चिंता ज़्यादा होने लगी है। उन्होंने कहा है कि कोरोना वायरस की इस महामारी के बीच पापा इस तरह से बाहर जा रहे हैं, इससे मैं परेशान हूँ। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि सुशांत के निधन के बाद से उनके पिता इतने परेशान हैं। अध्ययन ने बताया कि जब मैं छोटा था तब मेरे भाई आयुष का निधन हो गया था। मेरे पापा को बेटे के खोने का गम अच्छे से पता है। माता-पिता के लिए इससे बड़ा दुख नहीं हो सकता। अध्ययन ने आगे कहा है कि मेरे पापा को लगता है कि मामले की सीबीआई जांच होनी चाहिए, तो इसमें गलत क्या है? वो सिर्फ जांच कराना चाहते हैं और इससे अगर सब बातें सामने आ जाएंगी तो ये सबके लिए सही है। उन्होंने कहा कि मेरे पापा जो कर रहे हैं मुझे उन पर गर्व है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले Shekhar Suman ने एक इंटरव्यू में कहा था कि सुशांत मेरे बच्चे की तरह था, मैं उसके पिता का दर्द समझ सकता हूँ। जिस तरह से सुशांत डिप्रेशन में गुजर रहे थे, मेरा बेटा भी मेरे घर पर वैसी स्थिति से ही गुजर चुका है। उसे भी फिल्म इंडस्ट्री में रोकने की कोशिश की गई, इसलिए वो डिप्रेशन में चला गया था। एक बार बेटे अध्ययन ने बताया था कि उसके अंदर भी सुसाइड का ख्याल आया था। Shekhar Suman ने सीबीआई जांच के लिए जस्टिस फॉर सुशांत फोरम नामक एक ऑनलाइन फोरम बनाया है, जिसके जरिए वो लगातार ये मांग कर रहे हैं कि इस मामले की सीबीआई जांच हो। तो Sushant Singh Rajput के मौत के मामले को लेकर अब आम से लेकर खास लोग सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं। हालांकि पुलिस अभी तक मामले की छानबीन में जुटी है। बांद्रा पुलिस ये कोशिश कर रही है कि उस कारण तक, उस वजह तक पहुंचा जा सके जिसके कारण Sushant Singh Rajput ने खुद को मौत से गले लगा लिया और खुद से उन्होंने सुसाइड कर ली। इसको लेकर अब तक उनतीस लोग ऐसे हैं जिनसे पूछताछ की जा चुकी है। यहाँ तक कि उनकी तथाकथित गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती से भी पूछताछ की गई और आज उनके करीबी मित्र सिद्धार्थ से भी पूछताछ की जाएगी। ये पता लगाने की कोशिश कि आखिर सुशांत की मौत के पीछे की जो वजह है वो क्या रही होगी। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।